राम राम। कोरोना जब से आया लोगों की जिंदगियां बदल चुकी हैं। कोरोना से पहले जो हमारा लाइफस्टाइल था वो पूरी तरह से परिवर्तित हो रहा है। मतलब कह सकता हूं कि बहुत बड़ी-बड़ी तब्दीलियां हो गई हैं लाइफ में। जैसे ऑनलाइन के प्लेटफॉर्म इतने बड़े स्तर पर आज चल रहे हैं कि धीरे-धीरे जो हमारे स्थानीय बाजार हैं वो कमजोर होते जा रहे हैं। अब अगर जिंदगी में किसी को भी ग्रोथ करनी है तो वो राहु के अधीन जाकर ही करेगा, यानी कि ऑनलाइन कार्य करना पड़ेगा। नहीं करेंगे तो पिछड़ जाएंगे, पहली बात। दूसरी, ऑनलाइन यानी कि बैंकिंग जो शुरू हुई है, पेटीएम, गूगल पे, सब कुछ बहुत बढ़िया। साइंस ने बहुत अच्छी तरक्की की है और इस तरक्की ने सारी दुनिया के बाजार हर किसी के लिए खोल दिए हैं। संभावनाएं अपार हैं। जिसका तो राहु बढ़िया होगा वो फायदा उठा लेगा, जो सोचता रह जाएगा वो सोचता ही रह जाएगा। दूसरी बात, अब ये जो इतने बड़े परिवर्तन हुए हैं तो यहां पर धन कमाने की भी संभावनाएं लोगों के लिए बढ़ गई हैं। लेकिन कुछ ऐसी कंसल्टेंसी मेरी लोगों के साथ हो रही है कि धन बहुत आ रहा है उनके पास, लेकिन धन टिकता नहीं है, क्योंकि ये जो धन आपके पास घूम के आ रहा है ये राहु का धन है। होता क्या है, पहले के समय में धन घर में आता था, जो भी हमारी मंथली, वीकली, डेली इनकम होती थी या एनुअली इनकम होती थी वो कैश के रूप में होती थी, वो घर में आती थी, ठीक है ना। बाकायदा बजट बनाए जाते थे, उसके तरीके से काम किए जाते थे, ये करना है, ये नहीं करना है, यहां पर कटौती करनी है, ठीक है, तो वो क्लियर है। अब ऐसा कुछ नहीं है। अब जो दिल को भाता है, जो आंखों के सामने आता है, हम झट से खरीद लेते हैं, खा लेते हैं, पहन लेते हैं, ठीक है ना। आकर्षण बहुत बड़ा है। तो ये जो आकर्षण बढ़ रहा है ये कहीं ना कहीं शुक्र और राहु की वस्तु है। तो यहां पर शुक्र का बिगड़ा हुआ रूप, यानी कि धन को कहां खर्च करना है, कहां नहीं करना है, इसकी कोई मैनेजमेंट नहीं आजकल के समय में देखने को मिल रही। दूसरा, जितने भी आपकी कमाई आ रही है, आप सैलरी है, आपका व्यापार है, धीरे धीरे ये ऑनलाइन होता जा रहा है। ऑनलाइन आपको पेमेंट लेनी पड़ रही है, यानी कि राहु के माध्यम से, है ना। आप पेटीएम कर रहे हैं, आप बैंक ट्रांसफर कर रहे हैं, कुछ भी तरह से आपको ऑनलाइन में उतरना पड़ रहा है। तो वो सारा पैसा राहु के एक फिगर में घूमता है। आप अपना मोबाइल खोलते हैं, देखते हैं आज मेरा इतना बैलेंस हो गया, है ना।
तो वो बैलेंस कहाँ पे है? वो एक रकम जो लिखी है वो वहीं पे लिखी है। आने वाले समय में आपके हाथ में पैसा देखने को नहीं मिलेगा, ये नोट की करेंसी बंद हो जाएगी। ओनली ये जो राहु है ना, यही आपको करेंसी दिखाएगा कि आपके खाते में ये है और इसी से आप मैनेज करेंगे। आने वाला समय ये है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि आने वाले समय में जैसे सिक्के बंद हुए हैं ना पिछले समय में, तांबे के, पीतल के, सोने के, चांदी के, ये नोट बंद होने वाले हैं। हो सकता है आप और मैं इसे देख लें, हो सकता है थोड़े समय बाद बंद हो, लेकिन ये होंगे, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट होंगे। तो जितनी देर तक नहीं होते, आप अपनी बरकत को अगर बचाना चाहते हैं तो ये करेंसी आप अपने घर में लानी शुरू करें थोड़ी बहुत, और घर की लक्ष्मी को दे। अगर वो संभाल सकती हैं, मैनेज करती हैं, बजट बनाती हैं, तरीके से चलती हैं, तो उनको दे। अगर नहीं इस तरह का माहौल है तो आप किसी भी रेड कलर की, ब्राउन कलर की थैली में अपना वो धन रखें। कुछ अपने महीने के खर्चे हो गए, ठीक है ना, और अगर वो धन बच गया तो उसे बैंक में जमा करा दे। एक तो राहु की गर्द से वो पैसा बाहर निकल आया कि एक फिगर आपको मोबाइल पे ही नजर आ रही थी, वहां पर कम हो रही है और बढ़ रही है, ठीक है ना, हाथ में आ नहीं रही, तो वो हाथ में आई तो उसमें पैसा बचने की संभावना बढ़ जाएगी। तो वहां पर जो एक ऑनलाइन में सब कुछ घूम रहा है ना, वो नहीं होगा। तो लोगों की करोड़ों में इनकम है, खर्चे पता नहीं कहां से हो रहे हैं, बेफजूल के हो रहे हैं, पैसा आ रहा है तूफान की तरह जा रहा है, और जब निकाल के देखते हैं बचत कुछ नहीं है। तो ये परिवर्तन हुआ है, परिवर्तन को समय पे पकड़ लें तो उसको हम सुविधा बना सकते हैं, और जब ये कंट्रोल से बाहर हो जाएगा फिर इसका खोजने से भी हल नहीं मिलेगा। तो धन को घर लेके आए, बाकायदा उसे संभाले, महीने बाद बच जाए तो उसकी सेविंग कर दें। ये मैंने इसलिए बताया कि कई लोगों की ये समस्या है और ये तकरीबन 2020 के बाद यानी कि कोविड के बाद बहुत बड़ी बनती जा रही है। कहने को ये साइंस है, है ना, साइंस है, सुविधाएं बड़ी हैं, लोगों को फायदा हुआ है, पैसा हाथ में लेकर बाजार में नहीं घूमना पड़ता, ठीक है, बिल्कुल सही, साइंस के साथ मैं एग्री हूं, लेकिन उसके नुकसान भी होते हैं, बरकत नहीं होगी। लोग 60 साल की उम्र में मेरे पास आ रहे हैं, पूछ रहे हैं कि धन नहीं जुड़ा आज तक, सेविंग ही नहीं है हमारे पास। तो कमाल है भैया, आप बुढ़ापा कैसे? बच्चे निकल आए अच्छे तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो फिर वृद्धाश्रम, शरीर तो उतना काबिल नहीं होगा, बचाएगी तो सेविंग ही। पेंशन स्कीमें तो वैसे ही नहीं है भारत में, है ना, तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको सिक्योर कर सके बुढ़ापे में। तो यहां पर यही एक माध्यम है, ठीक है ना। कुछ जागरूक परिवार हैं जो धन घर के लेके आते हैं। लक्ष्मी दीपावली पे क्यों लाया जाता है, सोना चांदी क्यों लाते हैं, वो भी ऑनलाइन ही रहने दो, नहीं ना। आने वाले समय में हो सकता है बिटकॉइन क्वाइन क्या वो आए, मेरे को नाम भी नहीं मालूम, जो सोने के सिक्के बेचते हैं तो वहीं पर बढ़ते हैं, कम होते हैं, है ना।
बिटकॉइन क्वाइन कहते हैं उनको, आप बता दीजिएगा। तो कहने का मतलब ये सब कुछ ऑनलाइन ट्रांसफर हो रहा है, तो घर में कहां लक्ष्मी, कहां पर तरक्की, कहां पर बरकत। तो बस यही बताना था। आप थोड़ा सा पैसा अपना बैंक से निकलवाएं, ऑनलाइन निकलवाएं, घर में रखें, बच जाए सेविंग कर दें, ठीक है ना, उसको बचाएं अपने बुढ़ापे के लिए। आज आप युवा हैं, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, आगे दिक्कत आने वाली। और जो वृद्धा अवस्था की तरफ बढ़ रहे हैं, बरकत नहीं हो पा रही, ऑनलाइन से बाहर निकलें। मल्टीनेशनल तो देती सीधे खाते में, आप वहीं से ट्रांसफर ठा ठा ठा। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है और इसको अपनाना है, फिर रिजल्ट आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये करके देखें, माता रानी की कृपा से लाभ होगा, आपके घर में बरकत बढ़ेगी। और राहु देव की ये जो नई चाल शुरू हुई है कलयुग में, कोरोना के बाद जो जीवन बदले हैं, लाभ में भी गए हैं, हानि में भी गए हैं, तो लाभ का हमने लाभ लेना है और हानि हमने ज्योतिष के छोटे-छोटे उपायों के द्वारा नहीं होने देनी। यही पर्पस था इस वीडियो के पीछे। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, ज़रूरत है उसकी, और शेयर करें। अगले वीडियो तक के लिए जय माता दी।